जय हिंद friends, I am Shubham, welcome to my YouTube channel SM study Guru. जैसा कि आप सभी को पता है, gds gds का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने के लिए जितने स्टूडेंट को बुलाया गया उनका रिजल्ट जारी कर दिया गया है। आप लोग जल्द से जल्द अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लें। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने टाइम पे आप लोगों को कौन-कौन सी चीज़ों की जरूरत पड़ने वाली है, किस-किस डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ने वाली है, इन सभी बातों पर चर्चा करने वाला हूं। और ऐसी कौन सी गलती ना करें जिससे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने टाइम दिक्कत आ सकती है, तो इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे। अभी हम लोग हैं इंडिया पोस्ट gds की official website पर। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि नीचे रिजल्ट देखें यहाँ पर दिया जा चुका है। और यहाँ पर आप देखिए बिल्कुल क्लियरली यहाँ पर मेंशन है कि सभी स्टेट का, सभी जितने भी सर्कल हैं सबका रिजल्ट यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पर देखिए शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट पर जाएंगे, उसके बाद आपको जिस, जिस किसी का भी यहाँ पर आपको जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं वहाँ का आप रिजल्ट देख सकते हैं। आप यहाँ पर किसी जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, मान लीजिए बिहार से बिलोंग करते हैं, आप बिहार पर क्लिक करेंगे, उसकी पीडीएफ वहाँ पर आपको खुल जाएगी। तो इसके यहाँ पर आप पीडीएफ खोलने के बाद मान लीजिए कोई एक पीडीएफ खोल के देख लेते हैं। मान लीजिए हम यूपी की खोलते हैं, यूपी के यूपी का रिजल्ट अगर हम लोग को देखना है, उत्तर प्रदेश का रिजल्ट gds का देखना है, तो यूपी पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए डाउनलोड, डाउनलोड होने वाली है। डाउनलोड होते ही यहाँ पर देखिए एक नया आपके सामने एक इंटरफेस खुल के आएगा। ये देखिए, ये यूपी gds का रिजल्ट आपके सामने खुलकर आ गया है। यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश सर्कल लिखा हुआ है यहाँ पर। और यहाँ देखिए इसकी लास्ट डेट कितनी है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने की, तो 5 जुलाई 2022 रखी गई है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने के लिए। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं रिजल्ट। और हम लोग ले चलते हैं कि आपको इस 5 जुलाई से पहले पहले आपको अपना वेरिफिकेशन करा लेना है। वेरिफिकेशन कराने से जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएंगे उसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत लगने वाली है, चलिए उस पेज पर आपको लेकर चलते हैं। यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर ज़रूरत लगने वाले हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रिंट, जो आप लोगों ने ऑनलाइन एप्लीकेशन किया था उसका जो फाइनल सबमिट किया था उसके बाद जो प्रिंट निकला था वो आपको चाहिए, उसकी ज़रूरत है। उसके बाद टेंथ क्लास की सर्टिफिकेट, टेंथ क्लास के सर्टिफिकेट, किसी किसी में क्या होता है कि टेंथ का सर्टिफिकेट और मार्कशीट एक में ही होती है, तब तो कोई भी दिक्कत नहीं है, तब तो आप सर्टिफिकेट उसके ले सकते हैं। अगर आपका सर्टिफिकेट अलग है और मार्कशीट अलग है तो उन दोनों को आपको ओरिजिनल लेके जाना है, उनकी दो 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 जीरोक्स कॉपी, कम से कम दो या तो तीन करा लीजिएगा, तीन तीन जीरोक्स कॉपी आपको हर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की आपके अपने साथ लेके जानी है। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट प्लस उसकी टू कॉपी आपको साथ में लेकर जानी है। तीसरी चीज़ यहाँ पर है कास्ट सर्टिफिकेट। कास्ट सर्टिफिकेट यानी कि आपको अगर ओबीसी आपने लिखा है तो वहाँ पर ओबीसी का सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आपने ईडब्ल्यूएस का वहाँ पर मेंशन किया है तो आपको ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट होना चाहिए। आप जिस किसी कास्ट से बिलोंग करते हैं, अगर आप जनरल से करते हैं तो उसका कास्ट सर्टिफिकेट नहीं, अदरवाइज और किसी भी कास्ट से बिलोंग करते हैं, एससी, एसटी, ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस, तो आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं कंप्यूटर सर्टिफिकेट। अगर कंप्यूटर सर्टिफिकेट आपके पास है तब तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है तब भी कोई वहाँ दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि वहाँ पर आप लोगों ने नोटिफिकेशन में देखा था कि क्लियरली मेंशन था कि कंप्यूटर सर्टिफिकेट मैंडेटरी नहीं था वहाँ पर। लेकिन आपके पास अगर है तो बहुत अच्छी बात है, आप लेकर जरूर जाइएगा कंप्यूटर सर्टिफिकेट को, क्योंकि वहाँ पर आपको वरीयता दी जाएगी, आपको प्रायोरिटी दी जाएगी अगर आपके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट होगा।
नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें रेजिडेंस, यहाँ पर आपका मूल निवास, मूल निवास प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, रेजिडेंस सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। आपने जहाँ से फॉर्म भरा है वहाँ से आपके पास रेजिडेंस सर्टिफिकेट आपके पास जरूर होना चाहिए। उसके बाद हम लोग बात करें one ID, one ID proof, जैसे कि आधार कार्ड और पैन कार्ड। ये आधार कार्ड और पैन कार्ड आप दोनों अपने साथ लेके जाइए। अगर आपके पास दोनों चीज़ें अवेलेबल है तो आधार कार्ड और पैन कार्ड आप सब जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाएंगे उनकी दो से तीन फोटोकॉपी अपने साथ ज़रूर लेके जाइएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए टू, टू पासपोर्ट साइज फ़ोटो, तो टू यहाँ पर लिखा है, हम तो कह रहे हैं चार से पाँच फोटो अपने साथ लेके जाइएगा। ज़रूरत उस टाइम पड़ जाएगी तो फिर कहाँ लेते घूमेंगे, तो चार से पाँच फोटो अपनी पासपोर्ट साइज की चार से पाँच फोटो अपने साथ लेके जाइएगा। उसके बाद यहाँ देखिए, अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं, फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो you should submit the PH certificate. आप अगर फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो आपके पास पीएच सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। ये सभी डॉक्यूमेंट आप लेकर जाइएगा और बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए। ओरिजिनल और जीरोक्स दोनों कॉपी आपको लेकर जानी है और बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, आप इजीली अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा पाएंगे। और अभी भी आपके मन में किसी तरीके का कोई डाउट है, कोई शंका है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड, तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, बेझिझक पूछ सकते हैं। आप लोग जो आपका लास्ट डेट दी गई है उससे पहले पहले अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जरूर करा लें। और देखिए यहाँ पर एक बात करते हैं कि जिनका नहीं हुआ है, जिनका नहीं हुआ है वो लोग भी निश्चिंत हो जाएं, क्योंकि अभी क्या हुआ है कि जितने स्टूडेंट हैं सिर्फ उतने ही स्टूडेंट को बुलाया गया है। जो लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में फेल हो जाएंगे या फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उनका सही नहीं होगा, उसके बाद नेक्स्ट कैंडिडेट को वहाँ पर मौका दिया जाएगा जिसके परसेंटेज उनसे कम होंगे। तो बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए। अगर आपके मार्क्स अभी कम भी है, मान लीजिए आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है, तो उससे कम मार्क्स वालों को भी अभी मौका दिया जाएगा। तो बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.